अपने Laptop को Wi-Fi Hotspot बनाएँ। Make your laptop a WiFi hotspot. इंसान अपनी ज़रूरत के हिसाब से अजीब अजीब परिस्थितियों में फंस जाता है। मान लीजिए कि आपके पास नेटवर्क केबल तो है, पर कोई Laptop राउटर नहीं, लेकिन पाँच लोगों को एक ही वक्त पर इंटरनेट इस्तेमाल करना है। या फिर आपके पास 3G dongle है जो Laptop पर काम करता है, पर Laptop ओनली टैबलेट के लिए किसी काम का नहीं। संभव है कि आप भी इस परिस्थिति में फंस सकते हैं। कितना अच्छा होगा कि बिना राउटर के आप अपने इंटरनेट कनेक्शन को सभी यूजर्स और डिवाइसेस पर शेयर कर पाएँ। आप अपने Laptop या डेस्कटॉप के इंटरनेट कनेक्शन को Laptop के जरिए दूसरे डिवाइस के साथ शेयर कर सकते हैं, और ज़्यादातर वक्त ऐसा करना बेहद ही आसान है। मैक यूजर्स को कोई परेशानी नहीं आती क्योंकि OS X में इंटरनेट शेयरिंग सेटअप करना चंद क्लिक का काम है। हालाँकि विंडोज़ यूजर्स के लिए यह प्रोसेस थोड़ा पेचीदा है। जटिल सेटअप प्रोसेस और विश्वसनीयता की समस्या के कारण बिल्ट इन ऑप्शन भी कभी कभार कारगर नहीं होता। Windows 7, Windows 8 या Windows 8 एक पर इंटरनेट शेयरिंग। अच्छी बात यह है कि मार्केट में आपकी मशीन को Wi-Fi Hotspot में तब्दील करने वाले कई ऐप उपलब्ध हैं। लेकिन इसे इस्तेमाल में लाने से पहले माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट पर विंडोज़ बिल्ट इन शेयरिंग के बारे में जानकारी हासिल कर लें। उम्मीद करते हैं कि आपकी किस्मत हमसे बेहतर होगी। हम यही सुझाव देंगे कि आप इस प्रोसेस को नज़रअंदाज करके थर्ड पार्टी ऐप को इस्तेमाल में लाएँ, क्योंकि आमतौर पर इसका अनुभव बेहतर रहेगा। हमने पॉपुलर ऐप कनेक्टिफाई और वर्चुअल राउटर प्लस को टेस्ट किया। वर्चुअल राउटर प्लस के साथ अनुभव खराब रहा। इंस्टॉल्ड एंटीवायरस ने इसे सिस्टम के लिए खतरनाक थ्रेट बताया और इंस्टॉलेशन के दौरान इसने कई अनवांटेड सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की कोशिश की। कनेक्टिफाई के साथ इस तरह की समस्या नहीं आई। आपके कंप्यूटर को Wi-Fi Hotspot में तब्दील करने के लिए यह एक भरोसेमंद ऐप है। इस प्रोसेस के लिए आपको एक ऐसे विंडोज़ कंप्यूटर का इस्तेमाल करना होगा जिसमें वाईफाई अडैप्टर या बिल्ट इन वाईफाई हो। अगर आपके कंप्यूटर में वाईफाई नहीं है तो आप एक खरीद लें जो यूएसबी के जरिए कनेक्ट हो जाए। विंडोज़ मशीन को Wi-Fi Hotspot को बनाने के लिए इन स्टेप्स को फॉलो करें। एक, कनेक्टिफाई को डाउनलोड कर इंस्टॉल करें। इंस्टॉलेशन करना बेहद ही सीधा है और जब यह पूरा हो जाए तब आप अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर लें। दो, कंप्यूटर रीस्टार्ट करने के बाद जांच लें कि यह इंटरनेट से कनेक्ट है या नहीं। अगर है तो कनेक्टिफाई Hotspot को चलाएं। तीन, आप ऐप में दो टैब देख पाएंगे, सेटिंग और क्लाइंट्स। सेटिंग टैब में क्रिएट के अंदर Wi-Fi Hotspot पर क्लिक करें।
चार, इंटरनेट टू शेयर के नीचे आप एक ड्रॉप डाउन मेन्यू देखेंगे। इसे एक्सपेंड करें और जिस कनेक्शन को शेयर करना है उसे चुनें। हमने इस ऐप को वायर्ड और वायरलेस कनेक्शन के साथ टेस्ट किया, दोनों ही परिस्थितियों में यह ठीक से काम कर रहा था। पाँच, मेन्यू में आप कई और विकल्प देख पाएँगे। वाईफाई के लिए पासवर्ड डालें। स्टार्ट hotspot पर क्लिक करें। बस आपको इतना ही करने की ज़रूरत है। अब आपके दूसरे डिवाइस कनेक्टिफाई मी नाम से एक वाईफाई नेटवर्क डिटेक्ट करने लगेंगे। पासवर्ड डालें और बिना किसी परेशानी के इंटरनेट इस्तेमाल करें। कनेक्टिफाई एक पेड ऐप है, लेकिन कुछ कम फीचर्स के साथ इसका फ्री वर्जन भी उपलब्ध है। आप फ्री वर्जन की मदद से hotspot तो बना सकते हैं, पर सबसे बड़ी खामी यह है कि हर 30 मिनट बाद यह अपने आप डिस्कनेक्ट हो जाएगा और हर बार एक पॉपअप दिखेगा, जिसमें आपसे प्रो वर्जन खरीदने के लिए पूछा जाएगा। आपको हर बार hotspot को मैन्युअली री एनेबल करना होगा। प्रो वर्जन में ज़्यादा फीचर है और एक साल के लाइसेंस की कीमत है 25 डॉलर एक हज़ार पाँच सौ पचास रुपये व लाइफ टाइम के लिए 40 डॉलर दो हज़ार चार सौ पचास रुपये। इस वर्जन में अनलिमिटेड hotspot अपटाइम के अलावा कस्टम hotspot नेमिंग, 3G और 4G network, USB internet dongle से इंटरनेट शेयरिंग और एडवांस फायरवॉल कंट्रोल जैसे फीचर्स हैं। OS X पर इंटरनेट शेयरिंग। मैक यूजर्स के लिए यह प्रोसेस बेहद ही आसान है। इस तरह से आप मैक का इंटरनेट कनेक्शन शेयर कर सकते हैं। एक, सिस्टम प्रेफरेंसेज खोलें। इसके बाद शेयरिंग में जाएं। फिर इंटरनेट शेयरिंग को चेक करें। दो, दाईं तरफ शेयर योर कनेक्शन के बाद बने ड्रॉप डाउन मेन्यू को एक्सपेंड करें, शेयर किए जाने वाले कनेक्शन को चुनें। आप ईथरनेट, वाईफाई, ब्लूटूथ या आईफोन यूएसबी के जरिए इंटरनेट कनेक्शन शेयर कर सकते हैं। अगर आप iMac, Mac Pro या मैकबुक प्रो पर वायर्ड इंटरनेट कनेक्शन इस्तेमाल कर रहे हैं तो आमतौर पर आप ईथरनेट चुनना चाहेंगे। अगर आप अपने मैकबुक एयर के लिए एक्सटर्नल ईथरनेट एडेप्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप यूएसबी ईथरनेट या थंडरबोल्ट ईथरनेट चुनना चाहेंगे। हालांकि यह आपके डोंगल पर निर्भर करेगा, सामान्य तौर यह यूएसबी होता है। तीन, उसके नीचे टू कंप्यूटर्स यूजिंग के बगल में एक बॉक्स बना है। यहाँ पर आपको वाईफाई के बगल वाले बॉक्स में टिकमार्क करना होगा। चार, इसके बाद बॉक्स के नीचे वाईफाई ऑप्शंस बटन पर क्लिक करें। नेटवर्क चुनें, फिर सिक्योरिटी टाइप और पासवर्ड व वेरीफाई फील्ड में पासवर्ड डालें। हम आपको यही सुझाव देंगे कि सिक्योरिटी ऑप्शन में नन चुनने के बजाय आप पासवर्ड डालें।
आप चैनल को डिफ़ॉल्ट वैल्यू पर छोड़ सकते हैं, अगर आपको नहीं पता कि आप क्या कर रहे हैं। ओके पर क्लिक करें। पाँच। अगर आपका कनेक्शन एक्टिव है तो आप एक ग्रीन आइकन देख पाएँगे। इसके अलावा सिस्टम प्रेफरेंसेज के अंदर इंटरनेट शेयरिंग टेक्स्ट देख पाएँगे।